नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel Sunny digital classes में। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको आर्मी से संबंधित टॉप 25 इंपॉर्टेंट जीके और जीएस का टेस्ट लेंगे, जिसमें कम से कम आपको 22 प्लस का सही जवाब देना होगा। टॉप 25 जीके और जीएस का टेस्ट है जो आपके एग्जाम में आने का पूरा पूरा चांस है। तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखना है और वीडियो को लास्ट में मैं आपको बहुत बड़ा खुशखबरी भी देने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देखिएगा और लास्ट में जरूर कमेंट करके बताना है कि आपका टॉप 25 में कितना क्वेश्चन सही होता है। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट करते हुए बढ़ेंगे अपने फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो फर्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा और शानदार क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है, where is the Wagah border located, यानी कि बाघा सीमा कहां पर स्थित है। आपको बताना है कि बाघा बॉर्डर जो होता है वो किस राज्य में स्थित है। ऑप्शन आपका राजस्थान है, option B Manipur, option C Gujarat है या ऑप्शन डी पंजाब। तो जल्दी से इसका राइट आंसर हमें लाइव चैट में बताना है। तो देखिएगा बाघा बॉर्डर जो होता है वो आपका पंजाब राज्य में होता है, यानी कि इसका राइट आंसर जो होगा आपका ऑप्शन डी पंजाब यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 2 नंबर क्वेश्चन को। 2 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है which lens species are given to the patient for the prevention of myopia, यानी कि निकट दृष्टि दोष के निवारण के लिए मरीज को किस लेंस का चश्मा दिया जाता है। बहुत ईजी और शानदार क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है, तो जल्दी से इसका राइट आंसर हमें लाइव चैट में बताना है। ऑप्शन आपका अवतल लेंस है, ऑप्शन बी उत्तल लेंस, ऑप्शन सी मिश्रित लेंस या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिएगा निकट दृष्टि दोष के निवारण के लिए मरीज को अवतल लेंस का चश्मा दिया जाता है, यानी कि इसका राइट आंसर जो होगा वो आपका ऑप्शन है अवतल लेंस यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। और दूर दृष्टि दोष के निवारण के लिए मरीज को उत्तल लेंस का चश्मा दिया जाता है, इसे भी आपको ध्यान में रखना है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 3 नंबर क्वेश्चन को। 3 नंबर क्वेश्चन बहुत अच्छा और शानदार क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है और ये क्वेश्चन आपके जीडी के एग्जाम में पूछा गया है, तो जल्दी से बताना है। क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है कि if there was no atmosphere what would the colour of the sky be like, यानी कि यदि वायुमंडल नहीं होता तो आकाश का रंग कैसा प्रतीत होता है। तो जल्दी से इसका राइट आंसर हमें लाइव चैट में बताना है। ऑप्शन आपका काला, ऑप्शन बी उजला, ऑप्शन सी लाल या ऑप्शन डी हरा। तो देखिएगा इसका राइट आंसर जो होगा वो आपका ऑप्शन है काला, यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 4 नंबर क्वेश्चन को। और 4 नंबर क्वेश्चन बोलने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, वीडियो को पूरा देखना और लास्ट में जरूर कमेंट करके बताना कि आपका टॉप 25 इंपॉर्टेंट जीके और जीएस के टेस्ट में कितना क्वेश्चन सही होता है। और वीडियो के लास्ट में मैं आपको बहुत बड़ा खुशखबरी भी देने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देखना और लास्ट में जरूर कमेंट करके बताना है। तो देखिएगा 4 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा है Kolkata is situated on the banks of which river, यानी कि कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है। ऑप्शन आपका Ganga, option B Damodar, option C Kosi नदी या ऑप्शन डी हुगली नदी। तो देखिएगा कोलकाता जो होता है वो आपका हुगली नदी के किनारे अवस्थित है, यानी कि इसका राइट आंसर जो होगा आपका ऑप्शन डी हुगली यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 5 नंबर क्वेश्चन को। और 5 नंबर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है कि Ceylon was the old name of which country, यानी कि सिलोन किस देश का पुराना नाम था। ऑप्शन आपका Burma, option B Thailand, option C Sri Lanka या ऑप्शन डी सिंगापुर। तो जल्दी से बताना कि सिलोन किस देश का पुराना नाम था। तो देखिएगा सिलोन जो होता है आपका श्रीलंका देश का पुराना नाम था, यानी कि इसका राइट आंसर जो होगा आपका ऑप्शन सी श्रीलंका यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 6 नंबर क्वेश्चन को। 6 नंबर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है what is the science of earthquake studies called, यानी कि भूकंप का अध्ययन करने वाले विज्ञान को क्या कहते हैं। आपको बताना कि जो भूकंप का अध्ययन करता है उस विज्ञान को क्या कहते हैं। ऑप्शन आपका cosmology, option B biology, option C anatomy या ऑप्शन डी सिस्मोलॉजी। तो देखिएगा इसका राइट आंसर जो होगा वो आपका ऑप्शन डी सिस्मोलॉजी यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। और देखो ब्रह्मांडों का अध्ययन जो किया जाता है वो आपका कॉस्मोलॉजी में किया जाता है, इसे भी आपको ध्यान में रखना है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 7 नंबर क्वेश्चन को। और 7 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा है the first Buddhist musical organisation was held under which of the following region, यानी कि प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में हुआ था। ऑप्शन आपका कनिष्क है, ऑप्शन बी अशोक है, ऑप्शन सी अजातशत्रु या ऑप्शन डी कालाशोक। तो जल्दी से इसका राइट आंसर हमें लाइव चैट में बताना है। तो देखिएगा इसका राइट आंसर जो होगा आपका ऑप्शन सी अजातशत्रु यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था, तो द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन जो हुआ था वो आपका कालाशोक के शासनकाल में हुआ था, इसे आपको ध्यान रखना है। और तृतीय जो हुआ था आपका अशोका के शासनकाल में हुआ था और चतुर्थ जो हुआ था वो आपका कनिष्क के शासनकाल में हुआ था, इसे भी आपको ध्यान में रखना है। चारों मोस्ट इंपोर्टेंट है तो चारों को आपको ध्यान में रखना है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 8 नंबर क्वेश्चन को। और 8 नंबर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है which of the following countries does not have a written constitution, यानी कि निम्न में से कौन से देश का लिखित संविधान नहीं है। ऑप्शन आपका फ्रांस है, ऑप्शन बी रूस, ऑप्शन सी इंग्लैंड या ऑप्शन डी बेल्जियम। तो देखिएगा इसका राइट आंसर जो होगा वो आपका ऑप्शन सी इंग्लैंड यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। अगर आपसे क्वेश्चन इस प्रकार से पूछता है कि सबसे बड़ा लिखित संविधान किस देश का होता है, तो सबसे बड़ा लिखित संविधान जो होता है वो आपका भारत देश का होता है, इसे भी आपको ध्यान में रखना है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 9 नंबर क्वेश्चन को। 9 नंबर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है what is the minimum distance of clear vision for a normal human being, यानी कि एक सामान्य मनुष्य के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है, आपको सेंटीमीटर में बताना है। तो जल्दी से इसका राइट आंसर हमें लाइव चैट में बताना है। ऑप्शन आपका 2.5 सेंटीमीटर है, option B 25 centimetre, option C 58 centimetre है या ऑप्शन डी 60 सेंटीमीटर। तो देखिएगा इसका राइट आंसर जो होगा आपका ऑप्शन बी 25 सेंटीमीटर यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 10 नंबर क्वेश्चन को। 10 नंबर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है कि what does U mean in UPI, यानी कि यूपीआई में यू से क्या मतलब होता है। आपको बताना कि यूपीआई जो होता है उसमें यू का क्या मतलब होता है। तो देखिएगा यूपीआई का फुल फॉर्म जो होता है आपका यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस होता है। क्या होता है? यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस होता है, इसे आपको ध्यान में रखना है। यानी कि यू का मतलब पूछा गया है तो यू का मतलब जो होता है आपका यूनिफाइड, यानी कि ऑप्शन सी यूनिफाइड यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 11 नंबर क्वेश्चन को। 11 नंबर क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है कि Tipu Sultan was the ruler of which dynasty, यानी कि टीपू सुल्तान किस राजवंश का शासक था। आपको बताना है कि टीपू सुल्तान किस राजवंश का शासक था। ऑप्शन आपका Hyderabad, option B Madurai, option C Mysore या ऑप्शन डी विजयनगर। तो देखिएगा इसका राइट आंसर जो होगा आपका ऑप्शन सी मैसूर यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 12 नंबर क्वेश्चन को। और 12 नंबर क्वेश्चन बहुत ईजी क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है। क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है कि 500 रुपए के नोट के पृष्ठ भाग पर किसका चित्र अंकित किया गया है। ऑप्शन आपका मंगलयान है, option B Lal Qila, option C Sanchi का स्तूप या ऑप्शन डी रेल इंजन। तो इसका राइट आंसर आपको जल्दी से कमेंट करके बताना है कि 500 रुपए के नोट के पृष्ठ भाग पर किसका चित्र अंकित होता है। इसका राइट आंसर आपको HW के तौर पर रखना है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कमेंट करके जरूर इसका राइट आंसर बताना। मैं आप सभी का कमेंट पढ़ने वाला हूं, तो जाकर के जरूर कमेंट बॉक्स में बताना है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 13 नंबर क्वेश्चन की ओर है। 13 नंबर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है कि who build the Jama Masjid in Delhi, यानी कि दिल्ली की जामा मस्जिद को किसने बनवाया था। ऑप्शन आपका Alauddin Khilji, option B Aurangzeb, option C Akbar या ऑप्शन डी शाहजहां। तो देखिएगा दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण जो करवाया गया है वो आपका शाहजहां के द्वारा करवाया गया, यानी कि इसका राइट आंसर जो होगा आपका ऑप्शन डी शाहजहां यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 14 नंबर क्वेश्चन को। 14 नंबर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है who invented triple W, यानी कि ट्रिपल डब्ल्यू का आविष्कार किसने किया था? आपको बताना इसका राइट आंसर क्या होगा। ऑप्शन आपका बिल गेट्स है, option B Tim Berners Lee, option C Alfred Nobel या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिएगा WWW का आविष्कार जो किया गया था यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार जो किया गया था आपका टिम बर्नर्स-ली के द्वारा किया गया था, यानी कि इसका राइट आंसर जो होगा वो आपका ऑप्शन बी बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। और माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का संस्थापक जो थे वो आपका बिल गेट्स है, इसे भी आपको ध्यान में रखना है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 15 नंबर क्वेश्चन को। और 15 नंबर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है while pulling the bullock cart what kind of force is applied by the bulls, यानी कि बैलगाड़ियों को खींचते समय बैलों के द्वारा किस तरह का बल लगाया जाता है। ऑप्शन आपका यांत्रिक बल, ऑप्शन बी चुंबकीय बल, ऑप्शन सी पेशीय बल या ऑप्शन डी गुरुत्वाकर्षण बल। तो जल्दी से इसका राइट आंसर हमें लाइव चैट में बताना है। तो देखिएगा बैलगाड़ियों को खींचते समय जो बल लगता है वो आपका पेशीय बल लगता है, यानी कि इसका राइट आंसर जो होगा आपका ऑप्शन सी पेशीय बल यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 16 नंबर क्वेश्चन को। 16 नंबर क्वेश्चन बहुत ईजी क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है, in which game is the term cover drive used, यानी कि कवर ड्राइव शब्द का प्रयोग किस खेल में होता है। ऑप्शन आपका क्रिकेट है, option B football, option C hockey या ऑप्शन डी बैडमिंटन। तो जल्दी से बताना कि कवर ड्राइव शब्द का प्रयोग किस खेल में होता है। तो देखिएगा कवर ड्राइव शब्द का प्रयोग जो होता है वो आपका क्रिकेट खेल में होता है, यानी कि इसका राइट आंसर जो होगा आपका ऑप्शन है क्रिकेट यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 17 नंबर क्वेश्चन को। 17 नंबर क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है और इससे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करने के बाद बाजू में बेल आइकन आएगा उसे ऑल पे प्रेस करना, ताकि जब भी हम लाइव क्लास लेंगे सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन जाएगा। तो सब्सक्राइब करने के बाद बाजू में बेल आइकन आएगा उसे ऑल पे दबा लेना है। तो देखिएगा 17 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा है कि इलेक्ट्रॉन पर किस प्रकार का विद्युत आवेश होता है। आपको बताना है कि इलेक्ट्रॉन पर किस प्रकार का विद्युत आवेश होता है। ऑप्शन आपका धनात्मक है, ऑप्शन बी ऋणात्मक, ऑप्शन सी ए और बी दोनों या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिएगा इलेक्ट्रॉन पर जो होता है वो आपका ऋणात्मक विद्युत आवेश होता है, नहीं कि इसका राइट आंसर जो होगा आपका ऑप्शन बी ऋणात्मक यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि इलेक्ट्रॉन का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था, तो इलेक्ट्रॉन का आविष्कार जो किया गया था आपका जे जे थॉम्सन के द्वारा। किसके द्वारा? जे जे थॉम्सन के द्वारा आपका इलेक्ट्रॉन का आविष्कार किया गया था, इसे आपको ध्यान में रखना है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 18 नंबर क्वेश्चन की ओर है। 18 नंबर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा कि पृथ्वी का सबसे निकटतम ग्रह निम्नलिखित में से कौन सा है। आपको बताना है कि पृथ्वी का सबसे नजदीक का ग्रह कौन सा है। ऑप्शन आपका बृहस्पति, ऑप्शन बी मंगल, ऑप्शन सी शुक्र या ऑप्शन डी बुध। तो जल्दी से इसका राइट आंसर हमें लाइव चैट में बताना है। तो देखिएगा इसका राइट आंसर जो होगा वो आपका ऑप्शन सी शुक्र यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि भोर का तारा किसे कहा जाता है, तो भोर का तारा जो कहा जाता है आपका शुक्र को ही कहा जाता है, इसे आपको ध्यान में रखना है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 19 नंबर क्वेश्चन की ओर है। 19 नंबर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है कि where is the savanna grassland located, यानी कि सवाना घास के मैदान है कहां पर स्थित है। आपको बताना है कि सवाना घास का मैदान है कहां पर स्थित है। ऑप्शन आपका अफ्रीका, ऑप्शन बी यूरोप है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका दिया है उत्तरी अमेरिका या ऑप्शन डी दक्षिण अमेरिका। तो जल्दी से इसका राइट आंसर हमें लाइव चैट में बताना है। तो देखिएगा सवाना घास का मैदान जो होता है वो आपका अफ्रीका में स्थित है, यानी कि इसका राइट आंसर जो होगा आपका ऑप्शन है अफ्रीका यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 20 नंबर क्वेश्चन को। और 20 नंबर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है कि ring is related to which game, यानी कि रिंग किस खेल से संबंधित है। ऑप्शन आपका टेनिस है, ऑप्शन बी घुड़सवारी, ऑप्शन सी मुक्केबाजी या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से बताना है कि रिंग किस खेल से संबंधित है? तो देखिएगा रिंग जो होता है वो आपका मुक्केबाजी से संबंधित है, यानी कि इसका राइट आंसर जो होगा आपका ऑप्शन सी मुक्केबाजी यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 21 नंबर क्वेश्चन को। और 21 नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है और ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन आपसे पूछा है कि which is the purest form of iron, यानी कि लोहे का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा होता है। ऑप्शन आपका पिटवा लोहा, ऑप्शन बी ढलवा लोहा, ऑप्शन सी कच्चा लोहा या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से इसका राइट आंसर हमें लाइव चैट में बताना है। तो देखिएगा लोहे का सर्वाधिक रूप मतलब कि शुद्ध रूप जो होता है वो आपका पिटवा लोहा होता है, यानी कि इसका राइट आंसर जो होगा आपका ऑप्शन है पिटवा लोहा यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 22 नंबर क्वेश्चन को। और 22 नंबर क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। क्वेश्चन आपसे पूछा है कि which one of the following is known by the nickname Kavi Guru, यानी कि निम्न में से किसे एक कवि गुरु के उपनाम से जाना जाता है। आपको बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से किसे कवि गुरु के उपनाम से जाना जाता है। तो देखिएगा इसका राइट आंसर जो होगा वो आपका ऑप्शन बी रविन्द्रनाथ टैगोर यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 23 नंबर क्वेश्चन को। और 23 नंबर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है कि पृथ्वी एक घंटे में कितने देशांतर घूम लेती है। आपको बताना है कि पृथ्वी एक घंटे में कितने देशांतर घूम लेती है। ऑप्शन आपका 20 degree, option B 18 degree, option C 15 degree या ऑप्शन डी 25 डिग्री। तो देखिएगा इसका राइट आंसर जो होगा वो आपका ऑप्शन सी 15 डिग्री यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 24 नंबर क्वेश्चन को। और 24 नंबर क्वेश्चन बहुत ही शानदार क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है, what change when ice melt, यानी कि जब बर्फ पिघलती है तो क्या परिवर्तन होता है। बहुत ईजी क्वेश्चन पूछा गया है, तो जल्दी से इसका राइट आंसर हमें लाइव चैट में बताना है। ऑप्शन 4 आपके सामने दिया गया है, तो जल्दी से बताना है कि जब बर्फ पिघलता है तो क्या होता है। तो देखिएगा जब बर्फ पिघलेगा तो आयतन उसका घट जाएगा, यानी कि इसका राइट आंसर जो होगा आपका ऑप्शन बी आयतन घटता है, ऑप्शन बी बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 25 नंबर क्वेश्चन को। और 25 नंबर क्वेश्चन आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। और इससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा हमारा the army class जो कि सेकंड चैनल है उस पर 2012 से लेकर के 2020 तक का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर का टेस्ट है। तो आपसे रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। जैसे हमारे चैनल पर लाइव क्लास खत्म होता है उसके बाद ही उस चैनल पर पूरा ही ओरिजिनल पेपर का टेस्ट होने वाला है। डे बाय डे करके आपको 2012 से लेकर के 2020 तक का ओरिजिनल पेपर का टेस्ट लिया जाएगा और उसका पीडीएफ आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। तो जाकर के सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो देखिएगा 25 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि मैकमोहन रेखा कब निर्धारित किया गया था। आपको बताना है कि when was the McMahon line set. तो ऑप्शन है आपका 1912, ऑप्शन बी 1910, ऑप्शन सी 1914 या ऑप्शन डी 1911। तो देखिएगा इसका राइट आंसर जो होगा वो आपका ऑप्शन सी 1914 यहाँ पर आपका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। और देखिए मैकमोहन रेखा जो होता है वो भारत और चाइना देश के बीच में होता है, इसे भी आपको ध्यान में रखना है। तो आज का क्लास हमारा यहीं पर खत्म होता है। आप सभी से रिक्वेस्ट है आपको जरूर कमेंट करके बताना है कि आपका टॉप 25 इंपॉर्टेंट जीके और जीएस के टेस्ट में कितना क्वेश्चन सही होता है। अगर आपका 22 प्लस स्कोर रहा तो मान के चला आपका तैयारी एकदम मस्त है, आपको इसी जोश और जुनून के साथ पढ़ना है। तो आपको जरूर कमेंट करके बताना है कि आपका 25 में कितना क्वेश्चन सही होता है। और the army classes पर लाइव क्लास स्टार्ट हो चुका है, तो जाकर के सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो आज के इतना ही, thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।